नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में 24 से 26 जून के बीच भारी बारिश अलर्ट जारी। Jharkhand में मानसून ने एक सप्ताह की देरी से 20 जून को दस्तक दी है और इसकी रफ्तार धीमी है। यही वजह है कि अभी तक राजधानी Ranchi में मूसलाधार बारिश देखने को नहीं मिली। अब मौसम विभाग ने कहा है कि अगले दो से तीन दिनों में उत्तरी छोटा नागपुर के कई जिलों सहित Ranchi में भी झमाझम बारिश होगी। बता दें, मौसम विभाग की तरफ से मिली जानकारी के मुताबिक संथाल परगना के रास्ते प्रवेश कर चुका मानसून 24 से लेकर 26 जून तक पूरे राज्य में बारिश कराएगा। अब तक संथाल परगना के साहिबगंज, पाकुड़, गोड्डा, dumka और देवघर जैसे जिलों में मानसून की अच्छी बारिश हुई। वहीं इस बारिश ने जून के पहले सप्ताह से ही जारी लू और भीषण गर्मी से राहत दी है। मौसम विज्ञान केंद्र के मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि अगले तीन दिनों में राज्य के अधिकांश हिस्सों में भारी बारिश होगी। पटना में विपक्षी दलों की बैठक में Cm Hemant हुए शामिल। पटना में विपक्षी दलों की बैठक चल रही है, जिसमें देश के कई बड़े नेता शामिल हो रहे हैं। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी बैठक में शामिल हुए। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी पटना में हो रही विपक्षी दलों की बैठक में शामिल हुए हैं। वो आज ही Ranchi से पटना पहुंचे। गौरतलब है कि पटना में आज विपक्षी दलों का महाजुटान हो रहा है, जिसमें देश भर के कदावर नेता पहुंचे हैं, जो आगामी चुनाव को लेकर विपक्षी एकजुटता पर मंथन कर रहे हैं। सूबे के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 11 बजे के आसपास हवाई जहाज से पटना के लिए रवाना हुए। आगामी लोकसभा चुनाव और केंद्र सरकार के खिलाफ मोर्चाबंदी को लेकर पटना में तमाम विपक्षी नेता जुटे हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी वहां इस मीटिंग में हिस्सा लेने गए हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस बैठक को लेकर उन्हें आने का निमंत्रण दिया था, जिसे उन्होंने सहर्ष स्वीकार कर लिया था और आने की हामी भरी थी। प्रवासी श्रमिकों के लिए देश में खुलेंगे 10 माइग्रेशन सपोर्ट सेंटर। कौशल विकास का प्रशिक्षण प्राप्त कर रोजगार के लिए दूसरे राज्य जाने वाले युवाओं तथा प्रवासी मजदूरों की सहायता के लिए Jharkhand सरकार देश के आठ राज्यों में स्थित 10 शहरों में माइग्रेशन सपोर्ट सेंटर खोलेगी। बता दें, राज्य सरकार ने इन सेंटरों का नाम आश्रय दिया है। ये सेंटर नौकरी मजदूरी करने के लिए दूसरे राज्य में प्रवास कर रहे Jharkhand के लोगों के हितों की रक्षा के लिए काम करेंगे और उन्हें आवश्यकता अनुसार सहायता, मार्गदर्शन, नियम प्राविधान की जानकारी तथा प्रशिक्षण देंगे। जरूरत पड़ने पर ये केंद्र सरकार, Jharkhand सरकार और संबंधित राज्य की सरकार से श्रमिकों का समन्वय स्थापित कर उन्हें सहायता दिलाएंगे। बता दें, तमिलनाडु के तिरुपुर और चेन्नई, महाराष्ट्र के पुणे, कर्नाटक के बेंगलुरु, राजस्थान के नीमराना, तेलंगाना के हैदराबाद, गुजरात के अहमदाबाद और सूरत, दिल्ली के फरीदाबाद और यूपी के नोएडा में ये केंद्र खोले जा रहे हैं।
पलास ब्रांड ने बदली Jharkhand की ग्रामीण महिलाओं की तकदीर। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर एक अभिनव प्रयास के जरिए पलास ब्रांड से ग्रामीण महिलाओं को जहां एक ओर आजीविका का आधार मिला, वहीं दूसरी ओर ग्रामीण महिलाओं द्वारा निर्मित एवं संग्रहित सरसों का तेल, चावल, आटा, दाल, मड़ुआ का आटा, लेमन ग्रास जैसे उत्पादों को लोगों के द्वारा खासा पसंद किया जा रहा है। बता दें, सखी मंडल के उत्पादों को राज्य समेत राष्ट्रीय स्तर पर पहचान स्थापित कर सखी मंडलों की अच्छी आमदनी सुनिश्चित की जा रही है। पलास ब्रांड की सफलता को देखते हुए लगातार सखी मंडल से जुड़ी दीदियों के सशक्तिकरण की दिशा में कार्य हो रहा है। पूजा सिंघल के पति अभिषेक झा की मुश्किलें बढ़ी। सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को Jharkhand कैडर के निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल के पति अभिषेक झा की प्रवर्तन निदेशालय से अग्रिम जमानत की मांग वाली याचिका पर सुनवाई की। इस दौरान कोर्ट ने अभिषेक झा को अग्रिम जमानत देने से इनकार कर दिया। बता दें कि कथित मनरेगा घोटाले से जुड़े एक धन शोधन मामले में अग्रिम जमानत देने से इनकार कर दिया है। न्यायमूर्ति सूर्यकांत और न्यायमूर्ति एम एम सुंदरेश की अवकाशकालीन पीठ ने झा को राहत देने से इनकार कर दिया और मामले में सुनवाई के लिए पाँच जुलाई की तारीख तय कर दी है। पीएम किसान योजना में ई केवाईसी कराने के लिए नई सुविधा। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के लाभुकों के लिए एक नया अपडेट आया है। दरअसल सरकार ने किसानों के लिए पीएम किसान मोबाइल ऐप पर नई सुविधा की शुरुआत की है, जिसमें किसानों को ई केवाईसी कराने में सुविधा होगी। बता दें कि अभी तक किसानों को ई केवाईसी कराने के लिए ओटीपी या फिंगरप्रिंट की जरूरत पड़ती थी, लेकिन अब सरकार ने इस काम को आसान कर दिया है। अब पीएम किसान के लाभुकों का ई केवाईसी चुटकी में हो जाएगा। इसके लिए बस किसानों को मोबाइल पर अपना चेहरा स्कैन कराना होगा। बता दें, योजना के तहत रजिस्ट्रेशन कराने वाले किसान अब ओटीपी या फिंगरप्रिंट के बिना अपना चेहरा स्कैन करा कर ई केवाईसी पूरा कर सकते हैं। आज अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस। आज अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस है। इस दिन का उद्देश्य विधवा महिलाओं की स्थिति में सुधार लाना है। इसकी घोषणा संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 22 दिसंबर 2010 को की थी। बता दें, अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस के पीछे का उद्देश्य है कि विधवा महिलाओं की स्थिति में सुधार हो सके, ताकि वे भी बाकी लोगों की तरह सामान्य जीवन जी सके, उन्हें बराबरी का हक मिले। क्यों कहीं न कहीं विधवा महिलाओं को वो बराबरी और हक नहीं मिलता जिसकी वे हकदार हैं। इस दिन पर कुछ ऐसी ही महिलाओं के संघर्ष की कहानियां बताई जा रही है जो विपरीत परिस्थितियों में भी संघर्षशील हैं। श्रावणी मेला में रंगदारी वसूली तो खैर नहीं। देवघर में श्रावणी मेले में शिवगंगा इलाके में अस्थायी दुकानों से रंगदारी जैसे मामलों को पुलिस हर हाल में रोकने की तैयारी कर रही है। बता दें, इस संबंध में एसपी सुभाष चंद्र जाट ने कहा है कि पिछले साल श्रावणी मेले में ऐसे दुकानों से रंगदारी वसूली में कुछ आरोपी पकड़े गए थे। उन लोगों पर प्राथमिकी भी दर्ज हुई थी और जेल भी भेजे गए थे। इस साल मेले से पहले ही तैयारी कराई जा रही है। शिवगंगा इलाके में लगने वाली दुकानों को असामाजिक तत्वों और अपराधियों को रंगदारी वसूलने नहीं दिया जाएगा।
वहीं एसडीओ ध्रुव शंकर चौधरी के अनुसार रात साढ़े दस बजे से लेकर सुबह सात बजे तक ही व्यावसायिक व मालवाहक वाहन शहर में प्रवेश कर पाएंगे। Jharkhand की कांड्रा पंचायत बनेगी मॉडल, 150 करोड़ होंगे खर्च। केंद्र सरकार ने ग्राम पंचायत स्पेशल डेवलपमेंट प्लान के तहत आदर्श पंचायत बनाने के लिए तेरह राज्यों में से बत्तीस ग्राम पंचायतों का चयन किया है। इनमें से Jharkhand के Ranchi जिला के नेवरी एवं बोकारो के चास प्रखंड की कांड्रा पंचायत शामिल है। बता दें, ग्राम पंचायतों के सर्वांगीण विकास के लिए प्रति पंचायत को 150 करोड़ से भी ज़्यादा राशि खर्च करने की योजना है। पिछले दिनों बीआईटी मेसरा में बैठक हुई थी। पंचायती राज मंत्रालय की केंद्रीय सचिव सुनील कुमार की अध्यक्षता में बैठक आयोजित की गई थी। बता दें, इसमें उन्होंने डीपीआर बनाने का निर्देश दिया था। इस योजना को धरातल पर उतारने के लिए संचालन समिति बनाई गई है। राज्यपाल ने पाकुड़ में ग्रामीणों से किया संवाद। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने पाकुड़ जिला के अमड़ापाड़ा प्रखंड के डुमरचीर में ग्रामीणों से संवाद किया। इस दौरान उन्होंने कहा है कि उनका लक्ष्य समाज के अंतिम पंक्ति में खड़े व्यक्ति तक सरकार की योजनाओं को सुगमता से पहुंचाना और उनके जीवन स्तर को ऊपर उठाना है। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन का पाकुड़ दौरा चल रहा है। बता दें, महामहिम राज्यपाल लोगों से सामने से मिले, उनसे हाथ भी मिलाया। संवाद के दौरान उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार नल जल योजना के तहत प्रत्येक परिवार को शुद्ध पेयजल सुलभ कराने के लिए प्रतिबद्ध है। अभी तक सैंतीस प्रतिशत परिवारों को इस योजना से आच्छादित किया जा चुका है। शेष बचे सड़सठ प्रतिशत परिवार को आच्छादित किया जाएगा। श्रावणी मेले में अच्छी होगी पेड़े की क्वालिटी। श्रावणी मेला 2023 में बाबा धाम आने वाले श्रद्धालुओं को गुणवत्तापूर्ण प्रसाद सामग्री निर्धारित दर पर मिले और उनमें से अधिक दाम नहीं वसूला जाए। यह निर्देश एसडीओ दीपांकर चौधरी ने सूचना भवन सभागार में आयोजित बैठक में व्यवसायियों को दिए हैं। उन्होंने कहा है कि पेड़ा, चूड़ा और इलायची दाना की उपलब्धता व गुणवत्ता का खास ख्याल रखा जाए। एसडीओ ने बताया है कि देवघर आने वाले श्रद्धालु बाबा का जलार्पण करने के बाद यहां से प्रसाद के रूप में पेड़ा, चूड़ा व इलायची दाना खरीद कर ले जाते हैं। ऐसे में हम सभी की जिम्मेदारी है कि उन्हें गुणवत्तापूर्ण एवं निर्धारित दर पर खाद्य सामग्री उपलब्ध कराया जाए। चार जुलाई को जेएमएम की बड़ी बैठक। चार जुलाई 2023 को Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन ने केंद्रीय समिति सदस्यों, सभी जिला अध्यक्षों, जिला सचिवों की बैठक बुलाई है। इस बैठक में मुख्यमंत्री और पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन भी मौजूद रहेंगे। इस बैठक की अहमियत का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि संगठन विस्तार के साथ साथ पार्टी 2024 में होने वाले लोकसभा और विधानसभा चुनाव को लेकर भी जिला स्तर के पार्टी पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं के विचार से रूबरू होगी। बता दें, पटना में नीतीश कुमार के आह्वान पर बुलाई संयुक्त विपक्ष की बैठक में आए विचार को भी केंद्र समितियों के सामने सीएम Hemant रखेंगे।
वहीं Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय प्रवक्ता सह केंद्रीय समिति सदस्य मनोज पांडे ने कहा है कि 4 जुलाई को होने वाली Jharkhand मुक्ति मोर्चा केंद्रीय समिति की बैठक बेहद महत्वपूर्ण होगी। उन्होंने कहा है कि दो सत्र में चलने वाली इस बैठक में पार्टी सुप्रीमो शिबू सोरेन, कार्यकारी अध्यक्ष और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जिलावार पार्टी की कमजोरी और मजबूती से अवगत होंगे। धन्यवाद।